हेलो फ्रेंद्स जेम के एजुकेशन ट्यूब में आपका स्वागत हैं मैं कांशा अपने नए वीडियो के साथ नए टॉपिक के साथ मेरा आज़े हूँ कुषी रवाँ पुषी हुए है और अपने वीडियो के टॉपिक पर जोगी हमारा चैनल सस्क्राइब करें और अपने वीडियो के टॉपिक पर जोगिए हमाने पार्ट योजना का क्रमांगर टालते हैं फिर उसके बाद हम पढ़ ब्लैक बोर्ट फिलिंग बनाते हैं जिसमें हम सिक्षी का नाम, नामंकन, विध्याले का नाम, कक्षा, विशे, उपविशे, प्रकरण, दिनांक, दिन, समय और काला, कालखंसव, ये डालते हैं, फिर उसके बाद आता है हमारा सामानी उद्देश है, जो कि हमारे व इस प्रकार से हमारा उपविशे व्याकरण है, तो हम व्याकरण से सम्वंद्द सामानी उद्देश लिखेंगे, यहां पर मैंने 6 सामानी उद्देश लिखे हुए, आप चाहें तो 4 या 5 भी लिख सकते हैं, फिर आता है हमारे विशे उद्देश जो कि हमारे पकरण से सम् जो कि हम जो भी साहे एक्सामगरी इस्तमाल करेंगे वो यहां पर लिखने होती है तो हमें चौक, डस्टर, लबेट, श्यामपट, पॉइंटर आदी इस्तमाल किया हुआ है फिर आता है हमारा पूर्वग्यान की बच्चा जो भी हमारा प्रक्रण है उसके बारे में पहले से क क्या जानता है तो वह पहली मतलब पिछली कक्षा में पिछले पीरेड में पढ़ चुका है कि समास की परिवासा और उसके प्रकार की नाम को जानते हैं यह हो गया बच्चों का पूर हो गया है फिर सिक्षन विधी कि यहां पर व्याक्यान विधी और प्रश्मुक्तर पस हमारी कॉपी में उतनी जगे नहीं होती है इसलिए हम यहां पर इसको ऐसा मैंशन करते हैं तो वह पी स्वच्च रूप से बनेगा और समझ में भी आता कि कहां पर व्याक्या कर रहे हैं और कहां पर प्रश्मुक्तर कर रहे हैं फिर आता है हमारा अगला टॉपिक जो की अगला पॉइंट हमारा जिसमें हम तीन खंड बनाते हैं क्रमांग प्रसिक्षु-क्षिक्षी का महवार और मिध्यार्ती महवार जिसमें हम प्रश्मुत्तर के मात्यम से उनसे प्रस्तावना का जो हमारा प्रकरन है वो निकलवाएंगे फिर आता है हमारा उर्देश शिकतन की आज हम समाथ के प्रकारों की परिभाशा का उधारण साइथ अध्यन करेंगे फिर हमारा अगला पॉइंट है प्रस्तृती करन जिसमें हम क्रमांग, सिक्षूबिदू, प्रसिक्षू, सिक्षप का वैवार और विध्यारी गवार जो कि मैं आपको पहले पोल रही थी कि यहां पे विदी डाल सकते हैं तो वो प्रसिक्टर शिक्षी का वहवार के बाद विदी का कॉलम बना थे अब अब आपको चोपी क्लास को पढ़ा रहे हम तो आपको सारा को ब्लैक बोर्ड पर लिखना होता है उल्हार नहीं या परिभाषा वगेरा और बोल पोल के लिखना होता है जब आप रस्किति करन करते हैं तो फिर आता है बहुत द्यात्ता कर्ष्ट है कि हम जो भी हमने भी पढ़ाया उसके बारे में हमसे प्रश्ट में पूछे कि फिर हम कर्म धारा समास को पढ़ाएंगे और फिर इसके बाद हम दोनों से संबंदें यहां पर एक से दो यार्ट तीन परश्ट को दूफ लेंगे बहुत धात्मा पर आता हमारा देगी समास कि हम परिभाशा पताएंगे और बच्चों को समझाएंगे उस समय वित्यारती सुनेंगे और उसके बाद लेखेंगे अधारन दी होएं यहां पर तीन उसके एक बहुत धात्मा प्रश्ट किया हमने उन्होंने आंसर दिया होगे यह में आशन करेंगे पर आता हमारा अग्रा पॉइंट बहुत लिक्ले समाच जिसमें उसके परिखाशर बताएंगे और उधारन समझाएंगे और पर बहुत आपकर दश्न करेंगे यहां पर हमारा प्रस्तुती कराण समाब करता है फिर आपर श्यांपड का रूप जो भी आपने पढ़ाया है तो प्रकारों को भी यह कारों को बताया हुआ है इस हमें चाहिकर को ठीक है इस तनी है कि आपको एक यह दो करना है लेकिन इतना टाइम नहीं होता है कख्षा में जब हम पढ़ाते होते हैं कि हम इतने सारे प्रश्ण करें क्योंकि हम वैसे ही बहुत द्यात्पक प्रश्ण करते हैं ज़ले आ रहे होते हैं और हां जो भी हमने बहुत द्यात्पक प्रश्ण यू पिरहाता है हमारा ख्रहकार को शैकार से इसमें हमें घर से करने के लिए जो हमक्षा पत्क देते हुग फिराता हमारा टिप नीस यहां पर हमारा घो भी परिविक्षक होता है और झोभी हमारा सहसे crosses बाल उता है वह यहां पर मेंचन करता है कि आपका पाटीर रोजना क्या पी हमारा ये वीडियो समाप्त होता है आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज अपने लाइक कमेंट और आपने सुचाब जबूर बताएं धन्यवाद